Hello friends, welcome to my channel easiest cooking style. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आज कुछ मीठा खाने का मन था तो घर में अक्सर दूध और चावल तो मिल ही जाते हैं, तो मैंने सोचा चलिए फिर बढ़िया सी firni बनाई जाए। अगर आप लोग भी मीठे के शौकीन हैं तो ये firni आप ज़रूर ट्राई करें। ये एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस recipe है। अगर आप भी मीठा खाना है चाहते हैं तो फटाफट से ये firni की recipe ट्राई करें और मुझे चैनल को एक बार Subscribe ज़रूर कर लें और एक लाइक तो कर ही दें। इसके लिए मैंने एक बर्तन में दो लीटर दूध ले लिया है और इसे बॉईल होने के लिए गैस पर रख दिया। अब हम इसमें डालेंगे आधा glass पानी और इसमें आने देंगे एक बॉईल। चलिए जब तक हम चावल की तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने एक छोटे glass से आधा glass चावल ले लिए हैं। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप इसको भिगोकर सुखाकर पीस सकते हैं। मेरे पास टाइम कम है तो मैंने चावल को बढ़िया से एक कपड़े में पोंछ लिया है और इसे एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करके और इसको हम पीस लेंगे। हमें इसको फाइन पेस्ट नहीं बनाना, फाइन पाउडर, सॉरी पेस्ट नहीं, हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है। हमें इसको बिल्कुल थोड़ा सा पीसना है ताकि इसका जो चावल है वो दरदरे पिसे। ये देखिए मेरे चावल पिस चुके हैं, मैंने आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से हमें इसको इतना मोटा रखना है, बिल्कुल फाइन पाउडर इसका नहीं बनाना है। ये देखिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ पास से। बस हमें इसको इतना ही पीसना है। इसके बाद हम चलते हैं दूध की तरफ। ये देखिए जो दूध है उसमें बढ़िया सा एक बॉयल आने लगा है। अब हमें क्या करना है, अब इसी दूध में हम डाल देंगे चावल जो हमने पीस कर रखे हुए थे, उसमें हम डाल देंगे। अब चावल गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल कर देंगे लो। चलिए अब हम इसको एक बार स्पून से इस तरीके से हिला कर देख लेते हैं। अब हम इसमें चावल डाल देंगे। जब भी आप चावल डालें तो हमेशा ये याद रखिए हमें स्पैचुला की मदद से कंटिन्यू हमें इसे चलाते रहना है, इसे यानी स्टर करते रहना है। अगर हम इसे चलाना छोड़ देंगे तो इसमें बीच में लम्स या गुठलियाँ बन जाएंगी। हमें इसे बराबर चलाते रहना है और इस तरीके से चलाते हुए अब हमें इसे तब तक पका लेना है जब तक कि जो हमारा चावल है वो अच्छे से पक नहीं जाता। मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है। अब हमें क्या करना है, हमें इस तरह ये देखिए चावल जो है बढ़िया से पक चुके हैं, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। जो अगर जब आपके चावल पक जाएंगे तो दूध में थिकनेस आने लगेगी। ये देखिए चावल जो है अच्छे से हमारे पक चुके हैं, मैं आपको पास से भी दिखा दे रही हूँ। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें इसमें डालना है चीनी यानी शक्कर। मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी डेढ़ cup चीनी का, लेकिन एक, एक cup मैंने अभी डाल दी है और इसको अच्छे से चला दिया है ताकि जो चीनी है वो इसमें बढ़िया से घुल जाए या मेल्ट हो जाए। बस इस तरीके से बराबर चलाते रहना है और चलाने के बाद अब हम क्या करेंगे, हम इसमें आधा cup चीनी और ऐड कर देंगे। ये लीजिए एक cup मैंने पहले ऐड कर दी थी और आधा cup चीनी मैंने अभी ऐड कर दी है और इसके बाद हम इसे बराबर से फिर से चला लेंगे। ये देखिए मैं इसको चला रही हूँ और थोड़ी देर बाद कम से कम 10 से 15 मिनट पकने के बाद अब हम इसमें क्या करेंगे, हम डालेंगे इसमें mawa। आप mawa बोलते हो या khoya, हमारे साइड khoya बोला जाता है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं वन bowl के लगभग khoya।
ठीक है, अगर आपके पास khoya ना हो तो आप khoya ना डालें, मेरे पास था तो मैंने एक बाउल डाल दिया है। और इसको बढ़िया से हम चला लेते हैं ताकि जो khoya है वो तली में चिपके ना। ये देखिए, मैं इसको बराबर से चलाती रहूँगी ताकि जो khoya है ना वो तली में लग जाता है। और बस इसी बीच में हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने कुछ मेवे ले लिए हैं जिसमें तीस बादाम हैं और तीस काजू हैं। इसका आधा पोर्शन मैं इसी टाइम इसमें ऐड कर दूँगी ताकि जो मेवे हैं वो अच्छे से पक जाएं। और इसको भी अच्छे से हम इसमें कर लेंगे मिक्स। और बस इसे कंटिन्यू हमें चलाते रहना है ताकि जो हमारी चावल और मेवे वगैरह और ये सब मिक्स हो जाए और mawa तली में चिपके ना। ये देखिए, इसे चलाते हुए मुझे कम से कम पाँच मिनट और हो चुके हैं। ये हमारा जो firni है वो बढ़िया से बनकर हो चुकी है रेडी। अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे बिल्कुल कर लेना है ठंडा। मैं इसको गैस से उतार कर नीचे रख दूंगी और ठंडा होने का वेट करूंगी। ये लीजिए, परफेक्ट firni बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। ये बढ़िया से ठंडी भी हो गई। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। और बस ये अब इसे कर लेंगे हम सर्व। ये लीजिए, मैं एक बाउल में आपको निकाल कर दिखा दे रही हूँ कितनी परफेक्ट firni हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब आप ye recipe एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको भी मज़ा आ जाएगा। और बस इसको ऊपर से गार्निश कर देंगे इसमें मेवे और जो हमने बचा कर रखे हुए थे वो हम ऊपर से और डाल देंगे। ये लीजिए, बढ़िया डिलीशियस recipe हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आप भी फटाफट बनाना चाहते हैं तो आप भी बना सकते हैं। अगर आपको ye recipe अच्छी लगी हो तो मुझे comment section में ज़रूर बताएं। मैंने इसके इंग्रेडिएंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए हैं। मुझे लाइक, share और Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। जब तक के लिए थैंक यू।